हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम टोल टैक्स के ऊपर एक नया आदेश, नया ऑर्डर जारी हुआ है NHAI के द्वारा, जो 12 सितंबर 2023 का है, जिसमें बहुत सी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ शेयर की गई हैं। सैनिकों का कई बार टोल प्लाजा पर जो अपमान होता था, उन चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये जो लेटर है जारी किया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि सैनिक जो हैं राष्ट्र का सम्मान है और उनको उसी के हिसाब से रेस्पेक्ट मिलनी चाहिए। देखिए, जो उनका I card check करेगा वो भी एक सीनियर अथॉरिटी वाला पर्सन होगा, कोई लोएस्ट अगर स्टाफ है वो यहाँ पर नहीं होगा। और सैनिकों को वहाँ पर सम्मान भी दिया जाएगा, I card check करने के बाद सल्यूट भी मिलेगा और सैनिकों का टोल टैक्स भी माफ़ होगा। ये सारी बातें इस लेटर में बताई गई हैं। ये लेटर मैं आपके साथ दिखाऊंगा। आप चाहें तो ये लेटर मेरे टेलीग्राम चैनल nainschool से PDF के फॉर्म में प्राप्त कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है डेट 12 सितंबर 2023 और ये देखिए अर्जेंट लेटर जारी किया गया है national highway authority of India की तरफ से। यहाँ पर आप लेटर देख सकते हैं, ये लेटर है जो यहाँ पर जारी किया गया है। सब्जेक्ट आप इसका देख सकते हैं, welfare of armed forces personnel on exemption from toll tax, यानी टोल टैक्स एग्जम्पशन पर आर्म्ड फोर्स के वेलफेयर से रिलेटेड ये सब्जेक्ट यहाँ पर है। इसका रेफरेंस नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो बताया गया है, it has been observed that there are several complaints receiving from armed forces personnel for their dishonour at various toll plazas. जितने बहुत सारे टोल प्लाजाज पर जो सैनिक हैं उनके साथ अच्छे से व्यवहार नहीं किया जाता है, उनके साथ कह सकते हैं जो अपेक्षित व्यवहार है वो ना होकर उनका वहाँ पर अपमान किया जाता है। तो इन्हीं रिगार्डिंग जो है बहुत सारी कंप्लेंट्स यहाँ पर NHAI के पास गई थी। तो देखिए उन्होंने बोला while they are discharging their official duty, जब जो सैनिक हैं अपनी ऑफिशियल ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहे होते हैं, in this connection NHAI headquarter has issued a NHAI policy circular जो 6/12/2017 का है, कॉपी एंक्लोज। इसके बाद में मैं उस कॉपी पे भी चलूँगा। यहाँ पर बताया गया है उसके आधार पर आपको कार्यवाही करनी है, आपको सम्मान देना है, क्या करना है, सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। Therefore it is requested to ensure compliance of above policy circular at all toll plazas under jurisdictions of PIA।
you. यानी देखिए यहाँ पर आपको सभी टोल प्लाजाज तक ये जानकारी पहुंचानी है कि वो जो गाइडलाइंस थी वो आपको बिल्कुल ईमानदारी के साथ, सख्ती के साथ फॉलो करनी है। अब देखिए क्या था वो लेटर, उस पर भी चलते हैं हम। ये है देखिए वो लेटर जो एज ए अनेक्शर जारी किया गया है 6 दिसंबर 2017 का, जो पॉलिसी सर्कुलर है। यहाँ पर देखिए कुछ और भी लेटर्स हैं जिनका हवाला दिया गया है, वो ऑलरेडी यहाँ पर रेफरेंस के रूप में दिए गए हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो जो लिखा हुआ है, इन्होंने बोला a lot of complaints are received from armed forces personnel, कि भैया टोल प्लाजाज पर उनके साथ अपमान वाला व्यवहार किया जा रहा है, and not honouring the MoRTH directions referred above in this true letter. देखिए आपने बताया कि देखिए आपको सम्मान मिलेगा, आपका टोल प्लाजा माफ होगा, आपका I card अच्छे से साथ किया जाएगा, बहुत अच्छे से बात की जाएगी, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। तो in spite of armed forces personnel officers showing their identity card and explaining that they are on official duty, toll plaza employees often use harsh language and ask for further proof, कि भैया और प्रूफ दीजिए कि आप ड्यूटी पे हैं। इस टाइप की बातें जो हैं निकल के सामने आती हैं। तो considering the unparalleled service of armed forces, जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनके द्वारा जो देखिए जो सर्विस की जाती है towards the safety and security of the country, वो सेफ्टी और सिक्योरिटी जो कंट्री की करते हैं उसके रिलेटेड यहाँ पर बताया गया है। Such type of rude behaviour is not acceptable, उनके साथ इस टाइप का यहाँ पर जो रूड बिहेवियर है वो यहाँ पर अपेक्षित नहीं है, वो नहीं किया जाना चाहिए। The armed forces personnel deserve the highest regard and should be given due respect at all toll plazas including salute and standing ovations as deemed fit. देखिए सैल्यूट या देखिए अगर आप खड़े होकर सम्मान दे सकते हैं तो आपको वो सम्मान उनको देना चाहिए। The toll plaza agencies be directed to train the toll operation staff. देखिए जो भी टोल प्लाजा की एजेंसीज हैं उनको डायरेक्ट किया जाता है कि आप अपने स्टाफ को उसी हिसाब से ग्रूम करें, उसी हिसाब से ट्रेन करें कि देखिए कैसे बिहेव करना है एक आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल को with selfless dedication to the country, जो देखिए देश का निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं। The verification of I card of armed forces personnel should be done by some senior competent authority, यानी किसी सीनियर व्यक्ति के द्वारा ये I card चेक किया जाना चाहिए, not left to the untrained lower staff, lowest staff. ऐसा नहीं कि कोई भी जो गेट खोल रहा है बंद कर रहा है उससे बोले कि भैया I card चेक करो, ये करना भी एक तरह से डिसऑनर है। It is यहाँ पर needless to emphasise that Considering the extreme sacrifice of armed forces to the nation, in case of doubt with respect of nature of their official duty, Benefit of doubt should be given appropriately to armed forces personnels. देखिए, अगर आप उनसे ड्यूटीज़ के बारे में पूछ लें भी आपका कौन सा ऑफिसर ड्यूटी है, अगर तब भी आपको कोई डाउट है तो उसका बेनिफिट यहाँ पर आपको जो है आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल को देना है। और ये इस लेटर में बहुत कह सकते हैं अच्छे तरीके से बताया गया है। ये सारी जानकारी देखिए क्यों उनको वापस इसके ऊपर 12 सितंबर को आदेश जारी करना पड़ा, क्योंकि बहुत से ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ पर ज्ञापन थे जो गए थे यहाँ पर NHAI के पास, मोर्थ के पास कि देखिए जो व्यवहार है टोल एजेंसीज का आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल के अगेंस्ट में, पैरेलल में, तो वो अच्छा नहीं है। तो जिसके आधार पर ये आदेश जारी करना पड़ा है। और हम उम्मीद करते हैं कि आगे से किसी टोल प्लाजा से ऐसी इस टाइप की अपमानजनक बातें निकल के सामने नहीं आएंगी। और ये जो सम्मान सूचक देखिए सैल्यूट दीजिए, आप देखिए अच्छे से बात कीजिए, नमस्कार कीजिए, बहुत अच्छा है। इससे क्या है, आप एक दूसरे के प्रति रेस्पेक्ट भी दिखा सकते हैं। और जब आर्म्ड फोर्सेस का नाम जुड़ जाता है तो देखिए आपका सीना अपने आप गर्व से चौड़ा हो जाना चाहिए। अगर कहीं भी कुछ प-, आपको डाउट बचता है, कुछ भी इस तरह की चीज़ें बचती हैं, तो बेनिफिट ऑफ डाउट जो है वो आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल्स के लिए ही होना चाहिए। ये थे आज के बारे में जानकारी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।